आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि जितने भी थायराइड पेशेंट हैं या फिर जिनको autoimmune डिसऑर्डर है, उनके अंदर कुछ स्पेसिफिक vitamins और minerals हमेशा ही लो रहते हैं। ये नॉलेज इसलिए ज़रूरी है कि अगर आप नेचुरली अपने थायराइड को, अपने autoimmune डिसऑर्डर को रिवर्स करना चाहें तो आप डाइट के साथ-साथ कुछ नेचुरल सप्लीमेंट्स को भी अपनी लाइफस्टाइल में ज़रूर इंक्लूड करें, जिससे कि आपको 100% रिजल्ट मिले। थायराइड, हाशिमोटोज और autoimmune disorders, इनको रिवर्स करने के लिए या फिर इनको ट्रीट करने के लिए आपको ये भी समझना बहुत ज़रूरी है कि आजकल ना कुछ चीज़ें फैली हुई हैं, जैसे कि इस बीमारी का लिंक केवल ग्लूटन और डेयरी से ही है। तो यहाँ पर मैं बता दूँ कि इस बीमारी का लिंक केवल ग्लूटन और डेयरी से ही नहीं, बल्कि न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी से भी ये प्रॉब्लम पूरी तरीके से कनेक्टेड होती है। तो यहाँ पर ये कहना बिल्कुल ही गलत होगा कि अगर आप ग्लूटन और डेयरी छोड़ देंगे तो आप अपने autoimmune disorders को पूरी तरीके से हील कर पाएंगे, because all autoimmune Hashimoto's thyroid patients are always low in several key nutrients needed for optimal thyroid function. इस रिसर्च के कारण ये कहा जा सकता है कि autoimmune होने का एक कारण न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी भी होता है, जो आज इस वीडियो के माध्यम से हमें पता चलेगा और हम डिस्कस करेंगे। So let's start the video. Introduction. Hello everyone, I am your certified diet and nutrition expert Madhulika, and today we will discuss important vitamins and minerals for thyroid health and autoimmune disorder. Autoimmune trigger होने के बहुत सारे जो कारण होते हैं वो देखे जाते हैं, जैसे कि कई बार food sensitivity, stress, some kind of infections etcetera. मतलब कुछ इन्फेक्शंस हैं जो लगातार होते रहते हैं, तो ये भी autoimmune को ट्रिगर करते हैं। जिस तरह अगर किसी व्यक्ति को बार-बार इन्फेक्शंस होते हैं तो उसकी वजह से autoimmune ट्रिगर हो जाता है मोस्ट प्रोबेबली, लेकिन बार-बार इन्फेक्शन होने का कारण होता है कि आपकी body का जो इम्यून सिस्टम है वो वीक है। मे बी आपकी body के अंदर vitamin D की डेफिशिएंसी हो। तो इस तरीके से autoimmune जो होता है वो केवल ग्लूटन या डेयरी से ही लिंक नहीं होता है, बल्कि आपकी body के अंदर कुछ स्पेसिफिक vitamins और minerals भी कम है, इस वजह से भी होता है। इसके अलावा आपको ये जानकर हैरानी होगी कि अगर आप ना कॉन्टीन्यूसली स्ट्रेस के अंदर रहते हैं, अंडर स्ट्रेस रहते हैं, तो आपकी body के अंदर healthy and essential fatty acids भी कम होंगे, जैसे कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स।
हमारा जो ब्रेन होता है वो 60 परसेंट ओमेगा थ्री फैट से बना होता है। इसलिए जो लोग अपनी डेली लाइफ में फ्लैक्स सीड्स को ऐड करके रखते हैं, उनकी जो ब्रेन पावर होती है वो तो अच्छी होती ही है और उनका जो स्ट्रेस लेवल होता है वो भी कंट्रोल में रहता है। इसी के साथ जब स्ट्रेस कंट्रोल में रहेगा तो autoimmune जो होता है वो जल्दी से किसी को नहीं होगा। आज इस वीडियो में हम इसी के ऊपर डिस्कशन करेंगे कि ऐसे कौन-कौन से vitamins और minerals हैं जिसकी कमी से autoimmune होता है और इन कमी को अगर पूरा कर दिया जाए with the help of diet and right kind of supplement तो आप अपनी इस कंडीशन में एक अच्छा इम्प्रूवमेंट देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और सबसे पहले हम बात करेंगे फर्स्ट की न्यूट्रिएंट selenium के बारे में। Selenium is an important micronutrient that has multiple functions in our body. Selenium के अंदर पाया जाने वाला सिलेनोप्रोटीन थायराइड हार्मोन्स के मेटाबॉलिज्म के लिए बहुत ज़रूरी होता है। selenium के अंदर दो ऐसे एंजाइम्स पाए जाते हैं, first deiodinase and second glutathione peroxidase. Deiodinase enzyme inactive thyroid hormone यानी कि टी फोर को active thyroid hormone T three में कन्वर्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है और second glutathione peroxidase are involve in antioxidant activities. Thyroid gland जो होता है जब भी थायराइड हार्मोन्स को प्रोडक्शन करता है, मतलब उसको प्रोड्यूस करता है या फिर टी फोर से टी थ्री में कन्वर्ट करता है, उस समय पर हमारी बॉडी के अंदर ना थायराइड ग्लैंड से कुछ फ्री रेडिकल्स फॉर्म होते हैं और ये फ्री रेडिकल्स अगर बॉडी के अंदर फ्रीली ऐसे ही छोड़ दिए जाएं तो ये दूसरे बॉडी पार्ट्स को डैमेज करते हैं। इसके लिए selenium में पाया जाने वाला ग्लूटाथियोन पेरोक्सीडेज इसके लिए एक डिफेंस मैकेनिज्म की तरह काम करता है और हमारी बॉडी को इन फ्री रेडिकल्स से प्रोटेक्ट करता है और बॉडी से बाहर भी निकालता है। अब आप सोचिए कि अगर आपकी बॉडी selenium में डेफिशिएंट है तो इस तरह की फ्री रेडिकल्स के लिए हमारा इम्यून सिस्टम मतलब जो एंटीबॉडीज़ होता है उनको ट्रिगर करता है और ये एंटीबॉडीज़ कई बार अननोइंगली हमारे थायराइड ग्लैंड पर और दूसरे बॉडी पार्ट्स पर भी अटैक करते हैं, जिसकी वजह से टीएसएच हाई होता है और autoimmune भी इसी की वजह से डेवलप होता है। So you all understand now that low selenium is almost responsible for autoimmune disorder. Next हम बात करेंगे जो हमारा इंपॉर्टेंट मिनरल है and that is called zinc, that support immune function. Zinc T four to T three conversion को रेगुलेट करवाने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। ये ना सिर्फ हमारी स्किन, हमारी आंखें, हमारी हार्ट हेल्थ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, बल्कि थायराइड थायराइड हेल्थ में भी इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है।
जिन लोगों के अंदर जिंक डेफिशिएंसी होती है उनका थायराइड ग्लैंड चाहे बिल्कुल ही ठीक तरीके से टी थ्री और टी फोर हार्मोन्स को प्रोड्यूस कर रहा हो, लेकिन उनका टी एस एच जो होता है वो हमेशा हाई देखने के लिए मिलता है। बल्कि जब वो लोग थायराइड की मेडिसिन लेते हैं कोई भी, तो उसके सिम्टम्स में कोई भी सुधार देखने के लिए नहीं मिलता। तो एक चीज़ याद रखिए कि ब्लड टेस्ट रिपोर्ट में अगर टी थ्री का लेवल कम है then higher chances that you are deficient in zinc. जिसके अलावा, इसके अलावा जिन महिलाओं को थायराइड में कंसीव करने में प्रॉब्लम आती है उनको एक बार जिंक के लेवल को अपने ब्लड टेस्ट रिपोर्ट के थ्रू ज़रूर टेस्ट करवा लेना चाहिए, क्योंकि हम सुनते हैं ना कि थायराइड है तो कंसीव नहीं होगा, बच्चे पैदा नहीं होंगे, क्योंकि जिन महिलाओं को जिंक डेफिशिएंसी होती है उनको कंसीव करने में भी प्रॉब्लम होती है और साथ-साथ टी एस एच लेवल तो हाई उनका रहता ही है। तो अगर आप जिंक रिच डाइट और सप्लीमेंट पर काम करते हैं तो आपको न सिर्फ टी थ्री लेवल्स को इम्प्रूव करने के लिए जो उसके रिजल्ट देखने के लिए मिलेंगे, बल्कि T S H will also improve. And research shows that low level of T three and high level of T S H can develop Hashimoto's disease. Interesting. Next जो आता है इसके साथ हम बात करेंगे वो है आयोडीन। अक्सर थायराइड पेशेंट के अंदर आयोडीन डेफिशिएंसी देखी जाती है, लेकिन एक बात का ना हमेशा ख्याल रखें कि आयोडीन को जहाँ तक हो सके फूड से ही लेना चाहिए, जो कि हमारे गट में एब्जॉर्ब होता है और हमारे थायराइड ग्लैंड तक वो ट्रांसपोर्ट होता है। इसका सप्लीमेंट लेना कई बार जो होता है ना बहुत रॉन्ग डिसीजन होता है, because too much iodine leads to autoimmune thyroid disease like Hashimoto's और ग्रेव डिजीज। जिन लोगों को ऑलरेडी हाशिमोटोज डिजीज है उन लोगों के लिए आयोडीन सप्लीमेंट बहुत डेंजरस होता है। इसका कारण कई बार excessive iodine temporarily shut down the production of thyroid hormone. Body के अंदर ज़्यादा आयोडीन लेने से कुछ समय के लिए आपका जो थायराइड ग्लैंड होता है वो थायराइड हार्मोन्स के प्रोडक्शन को शट डाउन कर देता है, बंद कर देता है, और कुछ समय के लिए टी एस एच जो होता है उस पीरियड में बहुत तेज़ी से बढ़ता है, जिसके कारण अक्सर लोग अपनी थायराइड मेडिसिन की जो डोजेज होती हैं उसको बढ़ा देते हैं, उनको पता नहीं होता कि ये क्यों बढ़ गया। पर कई बार उसका कारण लगातार आयोडीन का सप्लीमेंट लेना भी होता है, या फिर ज़रूरत से ज़्यादा आयोडीन रिच डाइट भी अगर आप अपनी डे टू डे लाइफ में इंक्लूड कर रहे हैं तो उससे भी होता है। Because of this female with Hashimoto's have to be extra careful with iodine supplement. लेकिन गुड न्यूज़ ये है कि अगर आपको हाशिमोटोज थायराइडाइटिस है और आप आयोडीन का सप्लीमेंट भी लेते हैं तो टीएसएच के एक्सेसिव हाई होने के कारण आपको थायराइड मेडिसिन की डोजेज को नहीं बढ़ाना है, बल्कि इमीडिएटली अपने आयोडीन के सप्लीमेंट को बंद करना है।
तो ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है कि ये भी आपको जानना ज़रूरी है, क्योंकि आजकल आयोडीन सप्लीमेंट मार्केट के अंदर काफ़ी प्रमोट किया जा रहा है, तो ये आपको नॉलेज काफ़ी हेल्प देगा। इसके बाद हम बात करेंगे आयरन। आयरन एक ऐसा मिनरल है जो कि थायराइड हार्मोन के प्रोडक्शन में तो रिक्वायर्ड होता ही है, इसके अलावा एक्टिव थायराइड हार्मोन के लिए भी ये बहुत ज़रूरी होता है। रिसर्च में ये देखा गया है कि 50 to 70 percent women are deficient in iron levels and low iron levels lead to anaemia, जिसके कारण लो एनर्जी लेवल्स, फटीग जैसे कॉमन सिम्टम्स होते हैं, जो कि अक्सर हॉशिमोटोज अफेक्टेड वुमेन के अंदर देखे जाते हैं। आयरन शरीर के अंदर एनर्जी को प्रोड्यूस करने का काम करता है, जो कि माइटोकॉन्ड्रियल हेल्थ के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एक बात का हमेशा ध्यान रखिए, जो कि ज़्यादातर लोगों को पता नहीं होता, कि आयरन डेफिशिएंसी डीएनए को भी डैमेज करती है, बल्कि एक्सेस इन्फ्लामेशन भी बॉडी के अंदर इसी के कारण होते हैं। अगर आपके अंदर एनर्जी लेवल्स बहुत डाउन हैं, इसके अलावा अगर आपकी आंखों के आगे जो है सडन अंधेरा आ जाए या फिर आप फेंट होने लगें, स्पेशली कई बार हम टॉयलेट में होते हैं और आंखों के आगे अंधेरा हो जाता है, तो इमीडिएटली अपने आयरन लेवल्स को टेस्ट करें। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो आता है काफ़ी famous vitamin D. Vitamin D एक ऐसा विटामिन है जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा स्टडी हुई है। जहां vitamin D को सिर्फ बोन हेल्थ के लिए ही देखा जाता था, वहां पर vitamin D हेल्थ को रेगुलेट, thyroid health को रेगुलेट करने के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है, specially for those who have autoimmune disorder. जिनकी बॉडी के अंदर low level of vitamin D होते हैं, उनके अंदर autoimmune डिजीज़ डेवलप होने के हायर चांसेस होते हैं, क्योंकि vitamin D हमारे इम्यून सिस्टम को रेगुलेट करता है और ये हमारी बॉडी के लिए सेफ गार्ड की तरह भी काम करता है। क्योंकि ऐसा होता है कि जब भी हमारे शरीर के अंदर vitamin D लेवल्स कम होते हैं, हमारा इम्यून सिस्टम एंटीबॉडीज़ को प्रोड्यूस करना शुरू कर देता है and that leads to this problem. So low level of vitamin D न सिर्फ autoimmune को ट्रिगर करता है, बल्कि शरीर के अंदर बहुत सारे, जैसे हमें वायरल इन्फेक्शन हो गया या फिर किसी को बहुत ज़्यादा फीवर्स वगैरह आते हैं, उनको भी ये बहुत ज़्यादा प्रमोट करता है, मतलब इसकी वजह से ये दिक्कतें आती हैं। Major symptoms of low vitamin D is fatigue, brain fog and high level of inflammation in the body. और अगर आप ध्यान से देखें तो यही सारे सिम्टम्स तो होते हैं जो कि एक हॉशिमोटो थायराइड पेशेंट के भी होते हैं।
तो आज इस वीडियो में हमने देखा कि बहुत सारे इंपॉर्टेंट विटामिन्स और minerals की डिफिशिएंसी के कारण न सिर्फ autoimmune डेवलप होता है, बल्कि थायराइड हार्मोन के प्रोडक्शन में भी ये स्पेसिफिक vitamins और minerals बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो ग्लूटन और डेयरी को छोड़ना ही काफ़ी नहीं है अपने autoimmune को रिवर्स करने के लिए। आपको ये भी देखना बहुत ज़रूरी है कि जो आपकी thyroid health है उसको किस तरीके से रेगुलेट किया जाए। और एक चीज़ इसमें और भी मैं ऐड करना चाहूँगी कि जो लोग रेगुलर बेसिस पे सप्लीमेंट लेते हैं, कई बार उनकी बॉडी के अंदर इन्हीं vitamins और minerals की टॉक्सिसिटी भी हो जाती है। इसके भी हमें रिज़ल्ट तभी पता चलते हैं जब हम ब्लड टेस्ट करवाते हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं बहुत ज़रूरी होती है किसी भी थायराइड पेशेंट के लिए। So I hope this excellent video is very much useful for all of us. और फिर मिलूंगी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy, bye. और अगर आपको इससे कुछ भी नॉलेज मिली हो या फिर आप कुछ और भी जानना चाहें इसके अलावा जो कि thyroid health से रिलेटेड हो, write down in the comment section और मैं आपके जो कमेंट्स हैं उनका आंसर भी करूँगी। So thank you so much and thanks for watching this video. Bye.